हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग bougainvillea को कटिंग से लगाने का तरीका सीखेंगे। देखिए, bougainvillea एक परमानेंट प्लांट होता है जो समर सीजन में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करता है। ये एक हार्डी बूसी प्लांट होता है और इसे आप कटिंग से काफ़ी इजीली प्रोपोगेट कर सकते हैं। एक पौधे से कई पौधे बना सकते हैं। इसे आप गमले में काफ़ी आसानी से लगा सकते हैं। इसका बोनसाई भी बनाया जाता है। तो आज इसे हम कटिंग से ग्रो करना सीखेंगे, वो भी बहुत ही आसानी से पूरी फुल अपडेट के साथ इसकी कटिंग मैं लगाने वाला हूं। तो video को पूरी ज़रूर देखिएगा। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे channel Simple Home Gardening को subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो हमने ये एक बड़ा लंबा सा ब्रांच bougainvillea का ले लिया है। मैंने अपने पुराने पौधे से इसे कट कर लिया है और सबसे पहले हम इसमें सारे जो पत्ते हैं फ्रेंड्स, वो सारे पत्तों को कट करके हटा देंगे। बिल्कुल इस एक भी पत्ता इसमें हम नहीं छोड़ेंगे, सारे पत्तों को ऐसे ही कट करके हटा देंगे। इसमें कांटे भी होते हैं तो आप थोड़ा केयरफुली इसके पत्तों को कट करें, नहीं तो आपको कांटे गड़ सकते हैं। bougainvillea की कटिंग सिलेक्शन की अगर बात किया जाए तो आप मोटी कटिंग भी इसकी ग्रो कर सकते हैं और पेंसिल की थिकनेस की कटिंग भी काफ़ी ईजिली लग जाती है। ज़्यादा पतली कटिंग अगर आप लगाते हैं तो उसमें रूटिंग जल्दी नहीं होती है, तो आप पेंसिल की थिकनेस की कटिंग या उससे मोटी कटिंग ले सकते हैं। अब हम कटिंग को छः इंच सात इंच के आकार में इसे कट कर लेंगे लंबाई में। और आप एक कटिंग बिल्कुल भी किसी पौधे की ना लगाएं, कम से कम आप चार पांच कटिंग लगाएं, क्योंकि कटिंग अगर एक दो आपके पास फेल भी कर जाते हैं तो एक उसमें से एक दो कटिंग आपके पास अच्छे रहेंगे जो सरवाइव करते रहेंगे। तो आप कभी भी एक या दो कटिंग ना लगाएं, दो चार कटिंग हमेशा ज़्यादा लगाने की कोशिश करें। और अब हम पॉटिंग मिक्स के ऊपर बात कर लेते हैं। तो मैंने ये 50% नॉर्मल गार्डन सॉइल लिया है। आपके घर के आसपास के बगीचे की जो भी मिट्टी है आप उसमें कटिंग आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और उसमें मैं 20% ये रिवर सैंड ऐड कर देता हूँ। कंस्ट्रक्शन सैंड जो होते हैं दोस्तों, वो मिट्टी को भुरभुरा बनाते हैं और उसके साथ साथ ड्रेनेज सिस्टम को भी काफ़ी अच्छा बनाते हैं। तो इसलिए मैं ड्रेनेज सिस्टम को बेहतर बनाने के लिए रिवर सैंड का यूज कर रहा हूँ। और उसके साथ साथ मैं इसमें 20% कोकोपीट भी ऐड कर देता हूँ। कोकोपीट मॉइस्चर को होल्ड करता है और मिट्टी को भुरभुरा बनाता है, तो मैं कोकोपीट भी यूज कर लिया है। और 10% की मात्रा में मैं इसमें पुरानी गोबर की बिल्कुल सड़ी हुई खाद लगभग एक साल पुरानी मैं ऐड इसमें कर दिया। और आधा चम्मच मैं इसमें फंगिसाइड पाउडर ऐड कर देता हूँ। आप कोई भी साफ बेविस्टीन जो भी फंगिसाइड पाउडर आपके पास है उसे यूज कर सकते हैं, जिससे मिट्टी में जो फंगस वगैरह होंगे फ्रेंड्स, उससे जो वो, वो सारे फंगस किल हो जाएंगे। और इस मिक्सचर को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब हम गमले के ऊपर बात कर लेंगे तो कटिंग को लगाने के लिए ज़्यादा गहरे गमले की आवश्यकता नहीं होती है, आप थोड़ा कम गहरे गमले का यूज कर सकते हैं। और उसके बॉटम में ड्रेनेज होल होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। किसी भी पौधे को अगर आप गमले में लगाते हैं तो उसमें ड्रेनेज होल आप ज़रूर चेक कर लें। गमले में अगर ड्रेनेज होल नहीं है तो आप उसमें अलग से ड्रेनेज होल भी कर सकते हैं, उसके बाद ही किसी भी पौधे को अपने गमले में लगाएं, क्योंकि एक्स्ट्रा जो वाटर होता है फ्रेंड्स वो ड्रेनेज सिस्टम जो होते हैं गमले में उससे बाहर निकलता जाता है, जिससे पौधे में ज़्यादा नीचे मिट्टी ज़्यादा गीली नहीं हो हो पाती है। अगर ऐसा रहेगा तो सारा पौधा आपका या कटिंग हो या किसी पौधे को आप लगाते हैं तो नीचे गमले में कीचड़ सी बन जाती है और उससे आपका पौधा मर भी सकता है। तो इस तरह से मैंने गमले में मिट्टी को भर लिया है और अब इसमें हम पानी दे देंगे, यानी इस मिट्टी को हम सॉइल मीडिया को भिगा देंगे। अब उसके साथ साथ इसमें हम किसी टूल की सहायता से या लकड़ी की सहायता से चार पांच जितने cuttings हमें लगाने हैं उतने होल बना लेंगे, क्योंकि डायरेक्ट कटिंग को हम लगाते हैं मिट्टी में तो उसके टिश्यू डैमेज होने के डर रहते हैं। तो आप किसी टूल या लकड़ी की सहायता से उसमें होल बना दें।
और अब।
एक एक कटिंग को लेते जाएंगे और उसके बॉटम पार्ट को फंगिसाइड पाउडर में डीप करते जाएंगे, क्योंकि cuttings अक्सर फंगस की वजह से मर जाते हैं, वो सूख जाते हैं। तो उसे हम प्रोटेक्शन के लिए फंगिसाइड पाउडर में डीप करेंगे और सारे cuttings को ऐसे ही फंगिसाइड पाउडर में डीप कर कर के सभी कटिंग को मिट्टी में दबाते जाएंगे। तो मैंने सारे cuttings को लगा दिया है और इसे अब हम सेमी शेड में रखेंगे जहाँ पे छन के धूप आती हो, बिल्कुल इसे सनलाइट में हम नहीं रखेंगे। दोस्तों ये पहला अपडेट पंद्रह दिन के बाद का अपडेट है और पंद्रह दिन के बाद आप देख सकते हैं कि सारे cuttings में नए नए लीफ आना शुरू हो चुके हैं, जिसमें आपको दिख रहा होगा कि कुछ में अभी छोटे छोटे लीव्स हैं और कुछ cuttings में काफ़ी बड़े बड़े लंबे लंबे से लीफ आ रहे हैं। तो इस तरह से मैंने आपको पहला अपडेट दिखाया और ये अब दूसरा अपडेट बिल्कुल 40 दिन बाद का अपडेट है और 40 दिन बाद आप देख सकते हैं कि सारे cuttings कितने अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। तो इस तरह से आप bougainvillea को कटिंग से आसानी से लगा सकते हैं। अगर ये video आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस video को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे channel simple home gardening को subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.